धनबाद में आज स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता और कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम पहुंचे हैं और इनसे मिलने के लिए तमाम कांग्रेस के जो नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, वो पहुंच रहे हैं। यहां पर आज बीस सूत्री बैठक किया जा रहा है, अलग अलग बिंदुओं पर चर्चा की जा रही है। हम बातचीत करते हैं स्वास्थ्य मंत्री और कांग्रेस विधायक दल के नेता इन दोनों से और जानने का प्रयास करते हैं कि आने वाले समय में धनबाद के लोगों को क्या कुछ सौगात मिल रहा है, कांग्रेस कार्यालय जो कि वर्षों से बंद है उसको खुलवाने को लेकर क्या कुछ प्रक्रिया चल रही है। साथ ही साथ ये जानने का प्रयास करेंगे जो मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल जो करोड़ों की लागत से बना है उसको लेकर इनकी ओर से क्या कुछ योजना है। इसके हमारे साथ स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता हैं, वो धनबाद पहुंचे। हम सीधा उनसे बातचीत करते जानते हैं कि आज यहाँ पर आ, किस वजह से आए हैं, क्या कुछ उद्देश्य है। आगे सर जानना चाहेंगे कि आज यहाँ पर आ, किस चीज़ को लेकर आप पहुँचे हुए हैं, क्या उद्देश्य आने वाले समय में कांग्रेस पार्टी की ओर से।
देखिए, आज हमारे संसदीय कार्य मंत्री आदरणीय आलमगीर साहब और हम दोनों मंत्री यहाँ मैं आ चुका हूँ, वो रास्ते में हैं। कुछ यहाँ विकास के भी जो मार्ग हैं वो कैसे और सशक्त हो, इस पे भी बातचीत करेंगे। लेकिन मुख्यतः हमारी पार्टी में आने वाला जो चुनाव है, फिर हमारा जो नया संगठन बना है, हमारे संगठन में बहुत से नए पदाधिकारी हैं, संगठन में और कैसे बेहतर हो सकता है, आदि आदि कई एक विषय में हम लोग आए हैं चर्चा करने के लिए, बातचीत करने के लिए। अपने <clears throat> जिला के अध्यक्ष जी से, पूर्व जिला अध्यक्ष, अनुशासन समिति के अध्यक्ष हैं हमारे मन्नान साहब, वरिष्ठ नेता हैं बहुत, तो आलमगीर साहब भी आ रहे हैं, हम भी आ रहे हैं और जिला प्रशासन से भी हम इस ज़िले की क्या क्या विकास के कार्य हैं और यहाँ जल्दी ही बीस सूत्री की बैठक भी होने जा रही है।
बीस सूत्री की बैठक में विशेष तौर पर किन चीज़ों पर जोर देने का प्रयास किया जा रहा है?
देखिए, बीस सूत्री की बैठक मुख्यतः जो है वो बीस बिंदुओं पर बैठक होती है और उसमें सबसे बड़ा बिंदु होता है फिफ्टीन फाइनेंस। फिफ्टीन फाइनेंस में अधिनियम दो सौ अस्सी के तहत राज्य के टैक्स का, देश के टैक्स का, दोनों टैक्स का जो आय प्राप्त होती है उस आय से राज्य का कैसे, तो फिफ्टीन फाइनेंस का जो होता है वो पाँच साल में एक बार फिफ्टीन फाइनेंस का, का दो सौ अस्सी अधिनियम के तहत उसके जो राज्य और देश का कर का जो आय प्राप्त होता है उससे राज्य को कितना मिलना है पैसा, देश को कितना मिलना है, और फिर भारत सरकार, अरे भैया आस्ते करिए ना दीजिए, सिक्सटी फोर्टी की योजनाएं भी हैं। कुछ सिक्सटी फोर्टी की योजनाएं होती हैं, कुछ पचहत्तर पच्चीस की योजनाएं होती हैं। तो वो योजनाएं कैसे करके लागू हों, कैसे हम बेहतर से बेहतर करें, उस पर विचार होते हैं। फिर बहुत सारी ऐसी योजनाएं हैं, ग्रामीण विकास की योजनाएं हैं, एग्रीकल्चर पर है, कृषक पर है, तो बहुत बीस सूत्री कार्यक्रम होते हैं जी, इसीलिए उसका नाम होता है बीस सूत्री।
धनबाद में अगर हम स्वास्थ्य व्यवस्था की बात करें तो S N M C H अस्पताल को लेकर जो मल्टी स्पेशलिटी जो बिल्डिंग तैयार की गई है, करोड़ों के उसमें मशीन्स लगाए गए हैं, लेकिन कोई नहीं है वहाँ पर देख रेख, डॉक्टर्स नहीं हैं। तो आगे क्या, क्योंकि करोड़ों रुपए की लागत से बना हुआ है लेकिन लोगों तक इसका लाभ नहीं पहुँच पा रहा, इसे लेकर क्या आपकी ओर से किया जाएगा?
नहीं मैडम, आप देख रहे हैं कि लगातार स्वास्थ्य की दिशा दशा को पहले से बेहतर आप पा रही होंगे, लेकिन हाँ और बेहतर करने की आवश्यकताएं हैं। और अभी करीबन हम लोगों ने जे पी एस सी में आठ सौ से ज़्यादा चिकित्सकों के लिए अधियाचना दिया है और लगातार आप देख रहे हैं कि आयुष के काफ़ी चिकित्सक हम लोगों ने उनको नियुक्ति पत्र दिया है। तीन सौ पंचानवे के करीब सी एच ओ को नियुक्ति पत्र दिया है। दो सौ के करीब हम लोगों ने एम बी बी एस चिकित्सकों को नियुक्ति पत्र दिया है और अभी आठ सौ से ज़्यादा हमारे जो हैं चिकित्सकों की अधियाचना गई हुई है। जैसे ही जैसे आते जाएंगे, हमारा ही नहीं पूरे देश में स्वास्थ्य सेवाओं में मैन पावर की बेहद कमी है। और हमने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जी से निवेदन किया है कि वो चूँकि फैकल्टी की कमी है इसलिए हमको पी जी के स्टूडेंट कम मिल रहे हैं और एक प्रोफेसर दो स्टूडेंट के लिए अधिकृत होते हैं। तो हमने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जी से निवेदन किया है कि एक प्रोफेसर को पांच चिकित्सक, पी जी के पांच चिकित्सक के लिए अधिकृत किया जाए और एन एम सी से इस पर जो है बातचीत की जाए। तो चूँकि चिकित्सकों की कमी राज्य में तो है ही, देश में भी है, लेकिन हम लोग लगातार ये प्रयास कर रहे हैं कि चिकित्सकों की कमी कैसे कम दूर हो। फिर हम कुछ अनुबंध पे ले रहे हैं, तो कई तरह से हम लोग
क्या उम्मीद कर सकते हैं सर कि कब तक वो मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल जो है वो शुरू हो जाएगा?
मल्टी स्पेशलिस्ट अस्पताल के लिए चौरानवे पद सृजित किए हैं और उसमें कुछ आउटसोर्स से भी लेने की हम व्यवस्था खड़ी कर रहे हैं और कुछ उसमें अभी तक जो मशीनें आई हैं वो पूरी नहीं है, अपर्याप्त हैं, तो वो भी कैसे आए और कई तरीके से उसको वर्कआउट किया जा रहा है।
यहाँ पर मामले में बैठक होने किन चीज़ों को लेकर यहाँ पर विशेष तौर पर बैठक आयोजन किया?
देखिए, अब बैठक कोई आयोजन नहीं किया गया है। मेरा जाने आने का जो है रास्ता यही है, धनबाद होकर जाते हैं या बाईपास होकर ही जाते हैं। आज ये हमारे जो है विश्वत्री का जो मंत्री है बन्ना जी, वो यहाँ पर आए हुए हैं, तो इसलिए वर्कर सब मिलने के लिए आए हैं। शायद बहुत जल्द जो है विश्वत्री का मीटिंग उन्होंने बुलाएंगे, तो सब वर्कर्स की जानकारी के लिए आए हैं जी क्या क्या समस्या है, क्या क्या इशू उठना चाहिए, तो शायद उसके लिए विस्तृत जानकारी लेने के लिए आज पहुँचे। इत्तेफाक भी है कि हम भी इधर से जा रहे हैं, तो सुने कि मंत्री जी हैं, तो चलो हम भी थोड़ा लोग से बातचीत कर लेते हैं।
सर, कांग्रेस पार्टी की ओर से दो हज़ार चौबीस चुनाव को लेकर अभी क्या तैयारी दिख रही है? जो इंडिया फॉर्मेशन किया गया है महागठबंधन, इसका कितना ज़्यादा असर देखने को मिलेगा?
असर तो देखने मिलेगा। अब लोकसभा से लेकर बाहर और भीतर अगर देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी बंगला क्या हुआ, चाहे विधान लोकसभा के अंदर में अपने जो उनकी बात सुने तो वो तो अगर जब उसको टारगेट बोलता है कि इंडिया कुछ नहीं है, हाँ ये तो चार में चार सौ से चालीस में आ गया, तो भाई क्यों सोच रहे हो, क्यों मेरे नाम बोल रहे हो? इसलिए कहीं ना कहीं अंदर से उसको डर डर की जो है पैदा हो चुका है। और मुझे विश्वास है कि आज ये इस देश के जो लोग जो है कि लोकतंत्र डेमोक्रेसी के लिए आगे बढ़ चढ़ कर आएंगे और इन इंडिया को ही वोट डालेंगे और दो हज़ार चौबीस का परिणाम चौंकाने वाली है।
सर, झारखंड में अभी जिस हिसाब से लगातार अलग अलग जगह पर क्राइम की घटनाएं हो रही है, गोलीबारी हो रही है, धनबाद की भी अगर हम बात करें तो प्रत्येक दिन जो है कहीं ना कहीं कुछ इस तरह की घटनाएं हो रही हैं।
भाई दो मिनट चुप रहिएगा आप लोग।
क्या लगता है कि कहाँ पर कमी है? क्योंकि अब जिला प्रशासन भी अपनी ओर से एक्टिव होने की कोशिश कर रही है, ए टी एस भी है, लेकिन उसके बावजूद भी जो क्राइम ग्राफ है उसमें लगातार इजाफा हो रहा है।
देखिए, निश्चित तौर पर क्राइम जहाँ भी होता है, किसी प्रदेश में होता है या किसी जिला में जो होता है, वो घटना पुनरावृत्ति नहीं हो, इस सरकार का एक जिम्मेवारी भी रहती है। और सरकार की ओर से जहाँ भी जो भी क्राइम होता है उसको फाइंड आउट करके उसको हम लोग जेल के सलाखों में भेजने के काम किया है। एक नहीं अनेक ऐसा सर्कमस्टेंस घटना घट रही है, उसको हम लोग बहुत जल्द इसको और भी मिनिमम लाने की कोशिश हम कर रहे हैं। और जो घटना अभी जहाँ जहाँ पर इस तरह का घटना हो रही है उस पर सरकार की संज्ञान में है, ये घटना घट, कम घटे। और
सर, अभी भी दो मंत्री आए हुए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी अभी धनबाद के बैंक भवन में भी हवाई फायरिंग हुई है, तो कहीं ना कहीं अपराधियों का मनोबल बढ़ा हुआ है।
ठीक है, आपसे जानकारी हुई, अभी यहाँ लोकल प्रशासन को हम बुलाकर उसका संज्ञान में देंगे और हम चाहेंगे कि इस तरह का वारदात दोबारा नहीं हो। ये
धनबाद कांग्रेस कार्यालय की अगर हम बात करें सर, तो एक बार खुलवाने को लेकर काफ़ी सुगबुगाहट रही थी, लेकिन एक बार वापस से शांति देखने को मिली। क्या लगता है कि कार्यालय कब तक खुल पाएगा?
देखिए, नियमानुकूल जो भी होगा कार्रवाई करेंगे। कांग्रेस ऑफिस पहले भी थी, हाँ, और सरकार से हमें बहुत पहले लीज भी मिला था, अपेक्षा है हमारे वर्कर्स के दोबारा सरकार में कांग्रेस ऑफिस खोले और वहाँ पर कांग्रेस का बिल्डिंग भी बनी हुई है, इसलिए हमारा दावा तो बनता है शत प्रतिशत। हमको यही है कि हमने कभी रहे जो भी कारण से हमें उच्छेद कर दिया गया है तो, लेकिन दावा तो हमारा बनता है, इसलिए नियमानुकूल जो भी होगा हम लोग उस पर करेंगे और ऑफिस खुलेगी।
स्वास्थ्य मंत्री ने बताया कि बीस सूत्री बैठक की जा रही है, अलग अलग बिंदुओं पर चर्चा की जा रही है, योजनाओं के बारे में यहाँ पर डिस्कशन किया गया है। साथ ही साथ उन्होंने बताया कि किस प्रकार से आने वाले स्वास्थ्य व्यवस्था में सुधार किया जा रहा है, पहले से सुधार भी है। साथ ही साथ उन्होंने बताया कि S N M C H अस्पताल जो मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल बनकर तैयार है, उसमें उन्होंने बताया कि क्योंकि अभी डॉक्टर्स की कमी है और जो मेडिकल स्टाफ से उनकी कमी, जिसे लेकर अभी वैकेंसी निकाली गई है, ना सिर्फ झारखंड बल्कि पूरे इंडिया में भी कमी। साथ ही साथ हमने कांग्रेस विधायक दल के नेता मंत्री आलमगीर आलम से बातचीत की तो उन्होंने हमें बताया कि जो इंडिया पार्टी का फॉर्मेशन किया गया है, महागठबंधन की जो सरकार बन रही है, इसका सीधा असर ये हो रहा है कि भाजपा अब तिलमिला गई है, भाजपा परेशान हो गई है और राहुल गांधी को जिस प्रकार से उनकी सदस्यता वापस मिली है, ये सीधा ये साबित कर रहा है कि दो हज़ार चौबीस में कांग्रेस जो है वो झंडा गाड़ेगी। इसके अलावा उन्होंने बताया कि कांग्रेस कार्यालय जो कि वर्षों से बंद है, उसे लेकर खुलवाने के लगातार प्रयास किया जा रहा है और क्योंकि वहाँ पर ऑलरेडी बिल्डिंग बनी हुई है, इन लोगों का जो मुद्दा है वो सही मुद्दा है, जिसे लेकर उन्होंने उम्मीद जताई कि बहुत जल्द, क्योंकि ये लड़ाई आगे भी जारी रहेगी, प्रदर्शन इन कांग्रेस पार्टी की ओर से किया भी जा रहा है, आंदोलन किया जा रहा है, जिसका असर ये होगा कि बहुत जल्द कांग्रेस कार्यालय जो है उसे भी खोल दिया जाएगा। अब देखते हैं कि आज यहाँ पर जो बीस सूत्री बैठक की जा रही है, इसका कितना ज़्यादा असर यहाँ की आम पब्लिक को होता है और साथ ही साथ इसका असर दो हज़ार चौबीस चुनाव पर देखने को मिलता है। इस तरह के तमाम अपडेट्स हम आप तक पहुँचाते रहेंगे। अपने सहयोगी संतोष के साथ Shambhavi Singh, the news post, Dhanbad.